जेनेटिक्स का फर्स लेक्चर है प्री एंड पोस्ट मेंडेलियन कंसेप्ट्स ओफ हेरेडिटी अनुवन्शिक्ता की पूरव्वे पश्च मेंडेलियन अवधार नाएं तो सबसे पहले जेनेटिक्स या अनुवन्शिक्स की जो है उसको किस प्रकार से हम लोग परिवाशित कर सकते हैं तो यह जीवी ज्यान की एक ऐसी शाक्खा है जिसमें हम जीवों के अंदर जीन, अनुवन्शिक्ता का अध्यन करते हैं जेनेटिक्स शब्द जो थे वो विलियम बेट्सन के द्वारा दिया गया था और विलियम बेट्सन एक अंग्रेजी अनुवन्शिक्त था अन्वंशिकी का जो जनक है वो Gregor John Mandel को कहा जाता है और अन्वंशिकी का या आधुनिक अन्वंशिकी का जो जनक है वो William Batson को कहते है अब question देखो किस तरह से है हुआ है genetic शब्द किसके द्वारा अविश्कारित किया गया था तो यहां पे आंसर आ जाएगा William Batson के द्वारा यह दिया गया था तो आंसर इसमें आ जाएगा second उसके बाद question देखो genetic शब्द किसके द्वारा परतिपालित किया गया था तो इसमें आंसर आ जाएगा Batson तो आंसर first आ जाएगा उसके बाद देखो जनेडिक शब्द का सरोपर्तम प्रियोग की ने किया था तो William Batson ने किया था तो यहां पर आंसुद आ जाएगा William Batson उसके बाद question देखो किसको जनेडिक का पिता कहा जाता है तो Gregor John Mandel जो है उसको ऐसा कहते हैं तो आंसुद आ जाएगा ग्रेगर जॉन मैंडल उसके बाद देखो किसने अनवंशी की शब्द बताया था तो अनवंशी की शब्द जो था वो किसके द्वारा दिया गया था बेटसन के द्वारा दिया गया था उसके बाद हम लोग बात करेंगे अनवंशिक्ता या वंशानुक्रम की यानि हेडिटी या इनहेरिटेंस की तो इसको हम लोग किस प्रकार से परिवाशित कर सकते हैं तो जनकों के अंदर जो अनवंशिक लक्षन होते हैं वो उनकी संततियों के अंदर स्थानांतरित होते हैं या तो एलेंग एक जनन के द्वारा या लेंग एक जनन के द्वारा और इस प्रकरिया को हम लोग बोलते हैं अनवनशिक्ता या वन्शा नुकरम अब देखो अनवनशिक्ता के उपर दो नंबर की प्रिवाशा पुछी हुई है तो ये प्रिवाशा आपको लिखनी है उसके बाद पूरों मेंडेलियन अमधारना या प्री मेंडेलियन कंसेप्स की बात करें तो मेंडल से पहले बहुत सारे ऐसे वेग्यानिक थे जिनोंने ये समझाने का प्रयास किया था कि जनकों से उनकी संततियों के अंदर जो अनवंशिक लक्षन है उनका स्थनांतरन किस प्रकार से होता है अब ये जो वेग्यानिक थे इनकी अनुसार जो जनकों के अनवंशिक लक्षन संततियों के अंदर स्थनांतरित होते हैं तो उस दोरान ये जो लक्षन है ये आपस में मिश्रित हो जाते हैं अर्थात जो अनवनशिक्ता है वो अन्दी होती है इसलिए हम लोग इन्हें अन्दी अनवनशिक्ता के वाद या theories of blending inheritance के नाम से भी जानते हैं अब ये वाद कौन-कौन से हैं तो कुल 6 वाद इन्होंने दिये हैं अलग-अलग वेग्यानिकों ने सबसे पहले moist vapor theory नम वाशब से दांत जो की पाइथागोरस के दोरा दिया गया था उसके बाद flood theory या द्रब से दांत जो की embedocles के दोरा दिया गया था और फिर reproductive blood theory यानि जन सिधांत हम लोग करेंगे वो detail में करेंगे क्योंकि ये काफी मैतपूरण है और पे question भी बनते हैं exam के अंदर तो चोथा है pre-formation theory या पूरव निर्मान सिधांत पांचवा है theory of pengenesis या pengenesis सिधांत और चटा है theory of inheritance of acquired characters या उपारजित लक्षनों की बंशागती का सिधांत तो सबसे पहले हम लोग करेंगे pre-formation theory या पूरव निर्मान सिधांत ये 1689 में स्वामर्डम के द्वारा दिया गया था इसके नुसार जो जीव है वो पहले से ही अपने छोटे रूप में शुकरानु या अंड कोशिका के अंदर उपस्तित होते हैं और उनको स्वामर्डम ने प्रेरित करने के लिए ताकि उसे बड़े जीव का निर्मान हो सके लुवन हौक ने 1622 इस्वी में शुकरानु को सबसे पहले देखा था उसके बाद करेंगे theory of pengenesis या pengenesis सिध्धांत ये जो वाद था वो मौपर 20 के द्वारा दिया गया था जो की 1698 से लेके 1757 इस्वी त अंगों तक गती करते हैं या अंगों तक आते हैं और ये कण जो है वो भुरून के अंदर एकठे हो जाते हैं और अपनी संक्या को बढ़ाते हैं उसके बाद डार्विन ने 1868 में इस सिध्धांत को रुपांतरित किया था और उसने ये बताया कि शरीर की प्रतेक काई कोश अपशिका वे उत्तक जो होते हैं वो छोटे कण उत्पन करते हैं और उन कणों को डार्विन ने नाम दिया था जैए मूल्स या पैंजीन्स तो कुश्चन देखो किस तरह से होगा है पैंजीन बाद पर चार नंबर का कुश्चन पूछा हुआ है तो ये लिग देना है इसने दिया था तो मापर टूइस जो है वह आंसर आ जाएगा उसके बाद थियोरी ऑफ इनहेरिटेंस ऑफ एक्वाइड करेक्टर्स की बात कर लेते हैं उपारजित लक्षनों की वन्शागती का सिधान्त ये फ्रांस के रहने वाले एक जीव वेग्यानिक जीन बैप्टि लक्षन की वन्शागती वाद किसके द्वारा दिया गया था जो इसमें असर आ जगा जीन बैप्टिस्ट लेमार्क के द्वारा दिया गया था उसके बाद बात करेंगे पश मेंडल अवधारनाएं या पोस्ट मेंडेलियन कंसेप्स की तो मेंडल ने 1866 में ये बताया था कि जो अनवनशिक्ता है वो युगमित जरम इकाईयों के द्वारा पेर्ड जरमाइनल यूनिट्स के द्वारा निंतरित होती है और उनको मेंड ये जो कारक है वो शरीर की सभी कोशिकाओं में पाय जाते हैं मेंडल ने ये बताया था कि सभी कोशिकाओं के अंदर ये कारक वपस्तित होते हैं और ये कारक जो है वो एक पीडी से दूसरी पीडी में स्थनांतरित कैसे होते हैं तो ये स्थनांतरित होते हैं युगम कों क उनको अनवंशीकी का बहुतिक आधार भी कहा जाता है तो कारक जो है वो वास्तों में क्या होते हैं गुण सुत्र के गुण सुत्रों पर छोटे-छोटे खंड होते हैं जनको कारक कहा जाता है अब ये कारक जो है एक पीडी से दूसरी पीडी में स्थनांतरित कैसे होते हैं तो वास्तों में जो गुण सुत्र है वो एक पीडी से दूसरी पीडी में स्थनांतरित होते हैं तो यह जो कारक है इन गुण सुत्रों के घटकों की रूप में फिर आगे पास आउट होते हैं इसलिए यह जो कारक है इनको अनुवनशिकी का गुण सुत्रिय आधार भी कहा जाता है अब गुण सुत्र जो है वो वास्तों में DNA का बना होता है तो गुण सुत्र में वो पस्तित जो अनुवशिक पदार्त है वो DNA होता है तो इसलिए हम लोग यह कह सकते हैं कि जो कारक हैं यह DNA के खंड होते हैं और इनके लिए एक विशेश नाम दिया जाता है सिस्ट्रोंस ठीक है इसलिए DNA को अनुवशिकी का रसाइनिक आधार भी कहा जाता है उसके बात करेंगे क्रोमोजमल थियोरी ओफ इनेरिटन्स या अनुवशिक्ता का गुण सुत्रिय सिद्धान्त तो यह जो सिद्धान्त है वो बोबरी और सर्टन के द्वारा दिया गया था और इसे अनुवशिकी का आधार भूत सिद्धान्त भी कहा जाता है इस सिद्धान्त के नुसार जो जीन है वो अनुवशिक्ता की एकाईया होती है और ये जीन कहां पर पाई जाते हैं गुण सुत्रों पर पाई जाते हैं इसने गुण सुत्र को जीवों के वन्शा नुगत वाहन भी कहा था, इस पर कॉश्ण देखो किस तरह से है हुआ है, गुण सुत्रों में जीन का सिध्धान्त मेंडल दोरा दिया गया था, बिल्कुल गलत बात है, ये बोवरी वे सटन के दोरा दिया गया था, तो यहां पे